How to fix trail app can't play video problem नमस्कार डोस्तो सुआगर आप सभी का तेकिर आची यूटूब चैनल पर तो दोस्तो यह दिए आप जो है वीडियो उसको प्ले नहीं कर पर है trail app पर तो दोस्तो कैसे करके आप इस problem को यहाँ fix कर सकते हैं आज की इस वीडियो पर मैं आपको इसी के regarding पर solution बताने वाला हूँ यहाँ पर डोस्तो आपको solution करना होगा उसके बाद जाके आपका जो problem ही वो fix हो जाएगा लेकिन सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको basic solution बताऊँगा basic solution के बाद दोस्तो problem solve हो जाता है तो आगे आपको solution करना नहीं होगा आपके लिए और भी आसान बन जाएगा तो वीडियो को आन तक जरूर देख लिजेगा और दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले यहरी आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो make sure कि आप चैनल को भी subscribe जरूर कर दे सारे साथ दोस्तो bell icon को भी click जरूर कीजिगा यहरी आप online से पैसा कामाना चाते हैं तो उसके लिए दोस्तो हमने description पर video link दे रखा है और दोस्तो किसी भी problem के regarding पर आप हमें twitter पर follow करके message जरूर कर दीजिगा तो दोस्तो यहाँ पर आपको क्या करना है यदि आपका जो video से वो play नहीं हो पा रहा है तो दोस्तो आपको इस दारेकली बेक कर लेना है और आपने internet connection चेक करना है तो आपको दोस्तो यहाँ पर में सिर्फ दो ही प्रकर का solution बताऊंगा internet connection को fix करने के लिए सबसे पहले setting पर जाना है उसके बाद यहाँ आपको मिलेगा network ठीक है mobile network उसके बाद यहाँ पर आपको अपना sim select करना है जिससे आप internet यूज करते है उसका जो preferred network type है उसमें click करे और यहाँ पर आप एक बाद 2G select करके 4G set कर दीजिगा यानि कि इसको बोलते है network connection switch करना उसके बाद आपको क्या करना है नीचे connection and sharing पर जाना है और यहाँ जो option है reset wifi mobile network उसमें click करना है और reset setting पर click करना है यहाँ से दोस्तों आपका network setting reset हो जाएगा यही आपको यह setting धुनने में दिक्कत हो रहा है search setting पर जाके search करे network setting reset आपको यह option भी मिल जाएगा ठीक है तो पेले तो आपको network refresh करना है उसके बाद आपको क्या करना है आपको दोस्तों play store पर जाना है ठीक है play store पर जाना है और अपना application को update कर देना है तो application update करने के बाद दोस्तों आप जो है mobile को एक बार restart किजीगा उसके बाद जाके आप trail app को open किजीगा और आपका जो problem है वो already fix हो चुका हुगा तो यह था दोस्तों एक basic solution तो ज़्यादा कुछ करने की जरुवत नहीं है नेटर को solve करना है application को update करना है mobile को restart करना है उसके बाद try करना है आपका problem solve होते हुए आपको नजर आ जाएगा और दोस्तों मान लिजे इसके बाद problem solve नही हुआ तो आपको क्या करना है तो उसके लिए भी दोस्तों यहाप मैंने solution आपको देने के लिए सोच रखाए तो क्या करना है आपको setting पर जाना है scroll down यहाँ पर कर लेना है उसके बाद apps पर जाना है और यहाँ आपको मिलेगा manage app install app या तो फिर app manager करके आपको option दीख जाएग ठीक है उसके बाद यहाँ पर आपको जो है search करना है trail app तो चलिए हम यहाँ पर search कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर trail app जो है बहुरी बढ़िया applications जो की made in India process में launch किया गया है तो दोस्तों आपको भी यह use करते रेना चाहिए तो कोई problem आते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जाकि दोस्तों आपको क्या करना है इसका data को clear आप कर देना है तो data clear करने से दोस्तों यहाँ पर सिर्फ आपका जो account वह ही logout हो जाएगा तो कोई दिक करनी होगा आप sign in भी कर सकते हैं दुबारा से तो यहाँ पर आपको clear data करना है एप permission पर जाके सारे permissions को allow करना है उसके ब आप जाहिए बेक कर सकते हैं और mobile को restart कर सकते हैं mobile restart करने के वास आप ट्रेलेप पर जाएए देखिए आपका problem solve हो चुका होगा तो बस दोस्तों अभी के लिए यही यह solution इससे आपका problem definitely solve हो जागा यही आपको इसके regarding पर कोई भी problem है तो दोस्तों आप हमें message करके बताएए Twitter पर या तो फिर आप हमें दोस्तों वीडियो के जो comment section है ठीक है उसमें भी आप हमें comment करके बता सकते हैं exactly problem आपको किस तरह से आ रहे हैं ताकि हम जो है आपके problem solve कर सके हैं आप बिल्कुल कभी कभी time लग जगते हैं आपको reply करने में लेकिन दोस्तों यहाप पर आप हमें ज़रूर बता सकते हैं तो दोस्तों यदि हमारा नजर आपके comment पर पर जाता है तो दोस्तों उसके regarding पर भी video जल्द से जल्दी बना देंगा ठीक है बना देगा यहाँ पर तो आज के लिए बस इतना ही thanks for watching